हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं इनकम टैक्स। इनकम टैक्स के अंदर अभी हमारा चैप्टर चल रहा है Income from salary, यानी कि वेतन से आय। तो Income from salary के अंदर हमने बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है, बेसिक पे क्या होता है वो देख लिया, अलाउंसेस देख ली। आज के लेक्चर के अंदर हम perquisites करने वाले हैं, जिसको हिंदी में अनुलाभ बोलते हैं या आप सुविधाएं बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए हेडिंग यहाँ डाल चुका हूँ मैं, perquisites अनुलाभ। अलाउंसेस और अनुलाभ, अलाउंसेस या perquisites, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। अलाउंसेस जो दिए जाते हैं वो मॉनेटरी फॉर्म में दिए जाते हैं, यानी कि कैश दिया जाता है, है ना, भत्ते के तौर पर, अलाउंस के तौर पर। लेकिन परक्यूजिट जो होता है ना, वो सुविधा कोई मिल रही है एम्प्लॉय को, या एम्प्लॉय को सुविधा प्रोवाइड करने के लिए कोई कैश पेमेंट किया जा रहा है। तो अलाउंस आप कह सकते हैं एक बेसिक चीज़ हो गई कि ये ज़रूरी है। जैसे महंगाई बढ़ गई तो तू कुछ एक्स्ट्रा पैसा दे दिया तभी वो अपना लाइफ चला पाएगा, अपना जीवन यापन सही से कर पाएगा, है ना, वो अपने खर्चे सही से निकाल पाएगा। तो एक बेसिक नीड टाइप लगता है अलाउंसेस। लेकिन परक्यूजिट जो है ना, ये बेसिक नीड टाइप नहीं है, ये अच्छी फैसिलिटीज़ के लिए, लिविंग स्टैंडर्ड को अच्छा करने के लिए एम्प्लॉयर जब एम्प्लॉय को चाहे मॉनेटरी फॉर्म में चाहे नॉन मॉनेटरी फॉर्म में, चाहे पैसों में या किसी और तरीके से जब एम्प्लॉय को कोई सुविधाएं देता है तो उसको perquisites बोलते हैं। यही डिफरेंस है। perquisites जिसको हिंदी में अनुलाभ बोलते हैं, ये दो टाइप के होते हैं। ठीक है, आ, दो टाइप के तो नहीं होते हैं, ये होते तो बहुत टाइप के हैं, लेकिन इनको कैटेगराइज करने के लिए एम्प्लॉयज़ को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक ऐसे perquisites जो टैक्सेबल होते हैं in the hands of all employees, चाहे किसी भी टाइप का एम्प्लॉय क्यों ना हो, उन सभी के हैंड्स में क्या होते हैं, टैक्सेबल होते हैं, मतलब उस पर टैक्स लगेगा। और एक ऐसे perquisites जो taxable on the only in the hands of specified employee, यानी कि विशेष किसी कर्मचारी, विशिष्ट कर्मचारी, इसको हिंदी में बोलेंगे, स्पेसिफाइड एम्प्लॉय जो होता है ओनली उसके लिए ही टैक्सेबल होंगे, सभी के लिए टैक्सेबल नहीं है। तो यहां पर देखिए हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि जो एम्प्लॉय है वो दो टाइप के हो गए हमारे पास है, है ना। एक हो गए स्पेसिफाई स्पेसिफिक या स्पेसिफाइड एम्प्लॉय और एक हो गए अदर एम्प्लॉयज। तो ये वाले जो अलाउंसेस होंगे जो यहाँ आएंगे वो सभी के लिए हैं, चाहे आप स्पेसिफाइड एम्प्लॉय हैं चाहे आप स्पेसिफाइड एम्प्लॉय नहीं हैं, आप कोई भी एम्प्लॉय हैं, आपके लिए वो टैक्सेबल होंगे जो यहाँ मैं लिखूंगा। ठीक है, और ये जो है ये सभी के लिए टैक्सेबल नहीं है, ओनली स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल है। अदर एम्प्लॉय को कोई होता है तो उसको इन अलाउंसेस के ऊपर टैक्स, इन perquisites के ऊपर टैक्स आपको नहीं देना है। ठीक है, सॉरी मैंने अलाउंस बोल दिया गलती से। इन perquisites के ऊपर ओनली स्पेसिफाइड जो एम्प्लॉय होता है उसको ही टैक्स देना है। काफी बार मैंने वर्ड्स यूज किया है स्पेसिफाइड एम्प्लॉय, यानी कि विशिष्ट कर्मचारी। अब आइए हम समझते हैं सबसे पहले कि भैया कौन स्पेसिफाइड यानी कि विशिष्ट एम्प्लॉय होता है, कर्मचारी होता है, और कौन विशिष्ट नहीं होता है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं। तो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय कौन होता है पहले वो समझ लेते हैं, उसके बाद में हमें पता लग जाएगा कि कौन स्पेसिफाइड है और कौन नहीं है। यानी कि विशिष्ट कर्मचारी, विशिष्ट कर्मचारी। तो विशिष्ट कर्मचारी में कौन एम्प्लॉय आते हैं? जो किसी कंपनी का डायरेक्टर और एम्प्लॉय दोनों हो। मतलब कोई किसी कंपनी का क्या है, डायरेक्टर भी है और एम्प्लॉय भी है, तो उसको हम क्या बोलेंगे भैया, ये तो स्पेसिफाइड यानी कि विशिष्ट कर्मचारी है। ओके, नेक्स्ट आता है ऐसा एम्प्लॉय जिसका अपनी एम्प्लॉयर कंपनी के अंदर या एम्प्लॉयर के पास में सब्सटांशियल इंटरेस्ट होता है। इसको क्या बोलते हैं? Who have a substantial interest. अब ये क्या होता है सब्सटांशियल इंटरेस्ट, मैं बताता हूं आपको। सब्सटांशियल इंटरेस्ट यानी महत्वपूर्ण हित, हिंदी में बोलते हैं महत्वपूर्ण हित, है ना। मतलब एम्प्लॉय का कंपनी के अंदर, जिस कंपनी में वो काम करता है, जिस एम्प्लॉयर के पास में वो काम करता है, जॉब करता है, उस कंपनी में उस एम्प्लॉयर के पास में उसका सब्सटांशियल इंटरेस्ट है, महत्वपूर्ण हित है। और सब्सटांशियल इंटरेस्ट कब बोलते हैं? जब कोई एम्प्लॉय जिस कंपनी में काम करता है, जॉब करता है, उस कंपनी में उसके पास ट्वेंटी परसेंट या मोर वो इक्विटी शेयर होल्ड करता है। इक्विटी शेयर होल्ड करने का मतलब हो गया उसके पास वोटिंग पावर है। उसके पास क्या है? वोटिंग पावर है, मत देने का अधिकार है ए जी एम वगैरह के अंदर, मीटिंग्स के अंदर। तो इसका मतलब अगर मैं किसी कंपनी में काम करता हूं और उस कंपनी के बीस परसेंट इक्विटी शेयर मेरे पास में है या उससे ज़्यादा शेयर मेरे पास में है, तो इसका मतलब उस कंपनी में मेरा सब्सटांशियल इंटरेस्ट है, महत्वपूर्ण हित है, वोटिंग पावर है ना मेरे पास, तो वो बहुत एक इंटरेस्ट हो गया ना अच्छा वाला। तो इस हित के अंदर अगर कोई कर्मचारी है जिसके पास ये वाली चीज़ है, तो उसको भी हम स्पेसिफाइड एम्प्लॉय बोलेंगे। ठीक है, ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है छोटा कि स्पेसिफाइड यानी कि विशिष्ट कर्मचारी किसको बोलते हैं। लेकिन यहाँ तक तो अच्छा लग रहा था, बढ़िया लग रहा था कि वाह यार स्पेसिफाइड एम्प्लॉय तो इन सब में से कोई एक है ना, तीनों का कंडीशन पूरी नहीं करनी है, या तो डायरेक्टर और एम्प्लॉय है या सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है उसका, और थर्ड वाले में इन्होंने पूरा काम पक्का कर दिया। अगर थर्ड वाले को भी थोड़ा सा बेहतर करते तो लगता कि हाँ भाई वास्तव में विशिष्ट कर्मचारी है। थर्ड वाला पढ़ने के बाद में आपको लगेगा सभी विशिष्ट हैं, कोई भी नॉन स्पेसिफाइड है ही नहीं, या होंगे तो बहुत कम। वो बोल रहा है कि ऐसा एम्प्लॉय जिसकी सैलरी जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, कितनी, पचास हजार रुपये से ज़्यादा है। सैलरी कितनी है? पचास हजार रुपये से क्या है, एक्सेस।
ज़्यादा। अब ये सैलरी पूरे साल की ही है, ठीक है। अब बोला है कि इसके अंदर अलाउंसेस वगैरह परक्यूजिट मत जोड़ो, जो बेसिक सैलरी वो ले लो, और वो सैलरी पचास हज़ार से क्या है, ज़्यादा है, तो उसको क्या बोलेंगे, स्पेसिफाइड एम्प्लॉय। अब आप मुझे बताइए ऐसा कौन सा एम्प्लॉय होगा जिसकी पूरे साल की सैलरी पचास हज़ार से कम होगी? निन्यानवे परसेंट तो चांस यही है ना कि यार साल के तो पचास से ज़्यादा ही होंगे, तो आप सभी एम्प्लॉय किस में आ गए, स्पेसिफाइड हो गए। तो यहाँ पर कुछ देते दस बारह लाख रुपए तो समझ में भी आता, लेकिन अब इनकी ये जाने, ठीक है, हमको तो पढ़ना है कि अगर कोई डायरेक्टर एम्प्लॉय है तो स्पेसिफाइड है, अगर उसका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो स्पेसिफाइड है, या फिर किसी एम्प्लॉय की सैलरी जो है वो पचास हज़ार से ज़्यादा है तो उसको भी स्पेसिफाइड एम्प्लॉय माना जाएगा। तो इन तीनों में से कोई भी आप कंडीशन अगर पूरी करते हैं तो आप स्पेसिफाइड एम्प्लॉय हैं। ओके, तो स्पेसिफाइड एम्प्लॉय पता चल गया। अब स्पेसिफाइड एम्प्लॉय जो होता है उसके लिए कौन कौन से परक्यूजिट जो है वो टैक्सेबल हैं, वो ये रहे हैं। ये ओनली स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल है, अदरवाइज टैक्सेबल नहीं होते हैं, सभी के लिए टैक्सेबल नहीं है। ओके, तो इसके अंदर आ गया देखो, service of a sweeper, gardener, watchman और पर्सनल अटेंडेंट्स। यानी कि एम्प्लॉयर ने, एम्प्लॉयर मतलब कंपनी ने, बॉस ने आपको जो है स्वीपर, गार्डनर, वॉचमैन या पर्सनल अटेंडेंट आपको दिया है, है ना, एक आप कह सकते हैं आपका सर्वेंट आपको दे दिया है। हाँ, वो स्वीपर हो सकता है, गार्डनर, वॉचमैन या पर्सनल अटेंडेंट हो सकता है जो आपको सर्विस प्रोवाइड करा रहा है, और उसको पेमेंट, उस वॉचमैन को, उस गार्डन को, उस स्वीपर को, उस पर्सनल अटेंडेंट को पेमेंट जो है कंपनी कर रही है। तो कंपनी जितना भी पेमेंट कर रही है उसको, वो सब परक्यूजिट माना जाएगा और आपकी सैलरी में ऐड होकर टैक्सेबल होगा। नेक्स्ट है supply of gas, electricity, water for household purpose. अगर कोई कंपनी आपको गैस, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर, इन तीनों की सप्लाई कंपनी की ओर से हो रही है, वही कंपनी उसका बिल पे कर रही है, आपको फैसिलिटी दे रही है ये, तो इसका मतलब वो टैक्सेबल है और परक्यूजिट माना जाएगा। एजुकेशन फैसिलिटी मिल रही है फैमिली मेंबर, एम्प्लॉय के जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको अगर जैसे अलाउंस देते थे वो अलग, वो two hundred rupees, three hundred hostel और education allowance two hundred rupees per child up to two, वो अलग है। उसके अलावा अगर एजुकेशन फैसिलिटी कोई दी जा रही है, किसी बड़ी प्राइवेट स्कूल में आपका एडमिशन करवा दिया गया है बच्चों का या फैमिली मेम्बर्स का, तो वो एजुकेशन फैसिलिटी जो है परक्यूजिट मानी जाएगी और उसको टैक्सेबल किया जाएगा। Leave travel concession L T C बोलते हैं, अगर ये आपको प्रोवाइड करा रही है, आप घूमने फिरने के लिए जा रहे हैं, हाँ, लीव ट्रैवल करवा रहे हैं आपको, और या फिर मेडिकल फैसिलिटी दी जा रही है आपको या फैमिली को, आपको कोई कार दी जा रही है चलाने के लिए, और या आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दी जा रही है, तो ये सब परक्यूजिट माना जाएगा और ये टैक्सेबल होगा in the hands of specified employee.
है ना। अब स्पेसिफाइड यहाँ पर सभी स्पेसिफाइड होंगे क्योंकि ये थर्ड नंबर कंडीशन की वजह से सभी स्पेसिफाइड होंगे। लेकिन किसी क्वेश्चन में बोल दिया जाए कि स्पेसिफाइड नहीं है, कोई एम्प्लॉय है mister X, mister A B C ऐसा कुछ दे दिया और वो स्पेसिफाइड नहीं है, अगर वो विशिष्ट नहीं है यानी कि तीनों में से कोई कंडीशन पूरी नहीं करता है, तो अगर उसको ये सुविधाएं देंगे तो टैक्सेबल नहीं होगी। और अगर कोई स्पेसिफाइड है जो कि निन्यानवे परसेंट सब होंगे तो उस केस में ये सर्विसेज टैक्सेबल होगी। इसके अलावा और बहुत सारे परक्विजिट हैं जो सभी एम्प्लॉय, चाहे स्पेसिफाइड हो नॉन स्पेसिफाइड हो, सभी के हैंड्स में, मतलब सभी एम्प्लॉय को जो वो परक्विजिट दिया जाएगा वो उनके हैंड्स में टैक्सेबल होगा, मतलब उनकी सैलरी में ऐड होगा। वो भी आगे हम डिटेल में करेंगे। तो अभी मैंने आपको परक्विजिट का एक ओवरव्यू दे दिया है कि हम अब आगे कैसे पढ़ने वाले हैं। तो कल से जो हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर से, वो हम ये स्टार्ट करेंगे perquisite taxable in the hands of all employees. और फिर एंड में हम क्या करेंगे, ये ये अभी इतना नहीं है, इनके अंदर और डिटेल में मुझे बताना है, लेकिन आज का मेन था कि आपको बता देना कि क्या क्या चीज़ हैं और स्पेसिफाइड एम्प्लॉय कौन होता है और स्पेसिफाइड एम्प्लॉयज़ के स्पेसिफिक परक्विजिट कौन कौन से होते हैं। तो आप इतना लर्न कर लेना, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसको अच्छे से लिख भी सकते हैं। परक्विजिट्स को कंटिन्यू करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। और अगर आप इनकम टैक्स हमसे लाइव पढ़ना चाहते हैं तो हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बट ऐप पर फ्री लेक्चर नहीं है, जैसे यूट्यूब पे फ्री आते हैं, ऐप पे फ्री नहीं आते हैं। ऐप पे लाइव क्लासेस आती हैं, आपको नोट्स मिलते हैं, आपको रिकॉर्डिंग मिलती है, आपकी डाउट सोल्विंग की जाती है, आप पे ध्यान दिया जाता है अच्छे से, है ना। तो वहाँ पर पेड है क्लासेस। लेकिन इनकम टैक्स का बैच स्टार्ट हो गया है और अभी एक नई चीज़ आई है कि उसमें आप दो इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर सकते हैं। तो आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो फटाफट से ऐप डाउनलोड करें और इनकम टैक्स का बैच ज्वाइन कर लें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.